हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए class 9th की मैथ से चैप्टर नंबर 7 triangles से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन class 9th की मैथ से एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर 6 है। हम इस video में इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप इस चैप्टर की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैं video के डिस्क्रिप्शन में Playlist की लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। Question number 6 in figure 7.21, AC is equal to AE, AB is equal to AD and angle BAD is equal to angle EAC, so that BC is equal to DE. देखो ये हमारे पास BC है, ठीक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये हमारे पास क्या है, BC है, और ये हमारे पास DE है, ठीक है। तो हमको BC is equal to DE दिखाना है, यही हमको प्रूव करना है। दिया क्या है, देखो ये एंगल इस एंगल के इक्वल दिया है, ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल दिया है, और ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल दिया है, ये हमें दिया गया है। तो चलिए फिर देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सॉल्यूशन, अब देखो शुरुआत हम इस एंगल से करेंगे। As angle BAD is equal to angle EAC। अब ये क्यों है, क्योंकि ये गिवन है, क्या है, गिवन, ठीक है। अब एक बात समझो, ये वाला जो एंगल है CAD, angle CAD means ये वाला एंगल, ठीक। तो ये वाला एंगल हम क्या करेंगे, इस वाले एंगल में भी ऐड कर देंगे और इस वाले एंगल में ऐड कर देंगे। तो देखो यहाँ पर हो जाएगा angle BAD plus angle CAD is equal to angle CAD plus angle EAC, ठीक। हमने दोनों तरफ क्या कर दिया, इसको ऐड कर दिया। अब इसका रीजन क्या होगा, देखो angle CAD is added on both side, on both side, okay. तो फिर क्या होगा, देखो जब हम BAD plus CAD करेंगे तो देखो ये हमारे पास है BAD और ये हमारे पास है CAD, तो ये पूरा एंगल हो जाएगा क्या, BAC, क्या हो जाएगा, BAC, angle BAC is equal to. अब देखो जब CAD करेंगे, CAD मतलब ये वाला, और जब हम EAC करेंगे तो EAC का मतलब ये वाला, तो ये पूरा हो जाएगा EAD हो जाएगा, क्या हो जाएगा, EAD, angle EAD। ये हमारा एक क्वेश्चन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है।
अब देखो क्या करेंगे, सबसे पहले हम Triangle लेंगे ए बी सी और दूसरा Triangle लेंगे ई ए डी, ठीक है। सो अब देखो यहाँ पर बात करेंगे in triangle A B C and triangle A D E we have, देखो मिलेगा क्या हमें इन दोनों Triangle में। सबसे पहले तो देखो ये वाली जो साइड है ए बी वो इक्वल टू है ए डी के, तो यहाँ पर A B equal to A D, यहाँ पर देखो गिवन है, क्या है गिवन, तो यहाँ पर राइट कर देंगे गिवन, ओके। अब देखो यहाँ पर ये वाला एंगल हमने इक्वल प्रूव कर दिया है, तो angle B A C equal to angle E A D. अब ये कहाँ से है, ये है from equation one, from equation one, okay. अब देखो यहाँ पर ए सी जो है वो इक्वल है ए ई के, देखो यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ पे हम राइट कर लेंगे A C equal to A E, okay. अच्छा ये इसका रीजन क्या होगा, ये गिवन है, क्या है गिवन है। तो जब तीन चीजें हमने प्रूव कर ली, देखो ये साइड, ये एंगल, ये साइड, तो क्या हो जाएगा, so triangle B A C is congruent to triangle D A E. अब देखो इसका रीजन क्या होगा, इसका रीजन होगा by S A S rule, okay, side angle side rule. इसको मैं हटा देता हूं, इसकी जरूरत नहीं है। तो जब देखो कोई भी दो Triangle आपस में कंगरेंट हो गए तो उनकी करस्पॉन्डिंग साइड क्या होगी, इक्वल होगी। तो यहाँ पर देखो ये जो BC है वो इक्वल हो जाएगा DE के, तो हम यहाँ पे फाइनली राइट कर सकते हैं therefore BC is equal to DE। देखो अभी इसके इक्वल होने का क्या रीजन है, तो ये हो जाएगा बाई सीपीसीटी, किससे, by CPCT. What is the full form of CPCT, corresponding part of congruent triangle. और यही हमारा इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप चाहो तो video को पॉज करके राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।